नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, हमारा भीतर का अंत सब कुछ जानता है। हमारी चेतना हमेशा जागरूक रहती है। सही है या गलत है ये जानकारी हमें होती है, क्योंकि हमारा जो मन है वो सब जानता है। चुनौती तो मन को समझने में है। जिसने मन को समझ लिया वो तर गया, दूसरा बिखर गया। जिसने मन को नहीं समझा। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, बात करते हैं 30 जुलाई 2023 के राशिफल और पंचांग की। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। प्रथम अधिक मास श्रावण शुक्ल की श्रावण शुक्ल पक्ष की द्वादशी, विक्रम संवत 2080 श्रावण मास की 15 प्रविष्ट, शक 1945 श्रावण 8, तदनुसार रविवार 30 जुलाई 2023 सूर्यकालीन तिथि द्वादशी है। तिथि का जो समाप्ति काल है वो सुबह दस बजकर चौंतीस मिनट, अगली तिथि त्रयोदशी होगी। सूर्यकालीन योग इंद्र योग है। योग का समाप्ति काल सुबह छह बजकर चौंतीस मिनट, अगला योग वैदर्ती होगा। सूर्यकालीन करण बालव करण है। करण का समाप्ति काल सुबह दस बजकर चौंतीस मिनट, अगला करण कौलव होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र मूल नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी केतुदेव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो रात्रि नौ बजकर बत्तीस मिनट है। अगला नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा होगा और नक्षत्र स्वामी शुक्रदेव, यानी आज चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्रों में संचरण करेंगे पूरे दिन। आज के जो ग्रह योगायोग है, प्रातःकालीन लगन कर्क लगन है, कर्क राशि में सूर्य है, धनु राशि में चंद्रदेव है, सिंह राशि में मंगलदेव, बुधदेव और शुक्रदेव का संचरण है, मेष राशि में बृहस्पति देव और राहुदेव का संचरण है, कुंभ राशि में शनिदेव, तुला राशि में केतुदेव। यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 30 जुलाई 2023 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो दोपहर 12 बजे से लेकर दोपहर बारह बजकर चौवन मिनट तक है, यानी अवधि चौवन मिनट है। और यह चौवन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करें, और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। आज का लाभ का चौगड़िया सुबह नौ बजकर चार मिनट से लेकर सुबह दस बजकर छियालीस मिनट तक है। अमृत का चौगड़िया सुबह दस बजकर छियालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक है। शुभ का चौगड़िया दोपहर दो बजकर नौ मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो शाम साढ़े चार से छह बजे के बीच में है, और राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। ये सलाह मेरी और मर्जी आपकी। यात्रा उत्तर दिशा की ठीक रहेगी। और आज के दिन यात्रा करने से पूर्व यदि मीठा पान चबाते हुए यात्रा पर निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय साधन परिस्थितियों में बहुत बदलाव आया है। आज के इस युग में यात्रा के अति आधुनिक साधन है, इसलिए आप किसी भी दिशा में यात्रा करें, ऐसी कोई मनाही नहीं है और ऐसा कोई बंधन नहीं है। हाँ, जब आज के दिन आप यात्रा से घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम उत्तर दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ ओम घृणी सूर्याय आदित्याय नमः इस मंत्र का मानस सत्ताईस बार जाप करके राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, कष्ट कम आएगा। नमन। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों और साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, 30 जुलाई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 30 जुलाई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो ये उपाय आपको वर्ष भर लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें। अगर आपका जन्मदिन है तो ये उपाय खुद करें। आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत कहीं से भी श्वेत अपामार्ग का पौधा मिल जाता है तो जड़ सहित उखाड़ के घर लेके आ जाइए। जल गंगा जल पंचामृत से पवित्र करके श्रद्धापूर्वक पंचोपचार पूजन करिए। धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करिए और घर के ईशान कान में इसको विधिवत तरीके से संभाल कर रख दीजिए। ये अद्भुत है, इस पौधा का अपना एक प्रभाव है। ये आपको संपूर्ण परेशानियों का निवारण देगा। ये इस पौधा का अपना एक प्रभाव है। रविवार के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म निर्दोष स्नान ब्रह्म मुहूर्त में घर के मुख्य द्वार पर एक लोटा जल छिड़क दीजिए। उस पर चौकी के ऊपर या किसी अच्छी जगह पर सात मुट्ठी गेहूं की ढेरी बनाइए और शुद्ध देसी घी का दीपक प्रज्वलित कर लीजिए। शांत हो जाए तब दीपक को किसी पेड़ के नीचे रख दिए और गेहूं पक्षियों को डाल दीजिए। उसके बाद श्रद्धा अनुसार गेहूं लाल कपड़े में बांधकर सवा किलो, सवा पांच किलो, जो आपकी श्रद्धा, किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को दान में दीजिएगा। ये उपाय हर रविवार करें और साल भर रविवार के दिन करें। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, कैरियर, समाज, परिवार की कोई भी परेशानी होगी उसमें कमी आएगी। अब मैं बात करूंगा आपके राशिफल की। ये जो राशिफल है ये आपके चंद्र राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए भी है, बच्चों के लिए भी और महिलाओं के लिए भी है। और सबसे पहले मेष राशि, चंद्रदेव नवम भाव में संचरण कर रहे हैं और नवम भाव में चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। समय इस बात का संकेत दे रहा है कि कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में सफलता अपने प्रयासों से मिलेगी, इसलिए मेहनत, परिश्रम और संघर्ष तो करना होगा। और साथ में सहयोगी आपके लिए अनुकूल है, बॉस का सहयोग आपको मिले तो आपस में तालमेल भी ठीक रखना होगा। अध्यात्म रुझान अच्छा होगा, संसानिध्य का मौका मिलेगा। पिता पक्ष बहुत मजबूत, पिता से सहयोग भी मिलेगा, पिता से प्यार भी मिलेगा और पैसा भी मिलेगा और सलाह भी मिलेगी। और पिता के सहयोग से कैरियर और कामकाज में उत्तम अवसर मिलेंगे। धार्मिक यात्राओं का योग है, सेवा का मौका मिलेगा, सामाजिक सरोकार बढ़ेगा और परिवार का साथ ठीक रहेगा। युवा और विद्यार्थियों को आज प्रयासों के अनुकूल सफलता प्राप्त होगी। आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ साथ सामाजिक सेवा में बढ़ चढ़ हिस्सा लेंगे, मनोकामना पूर्ति होगी। परिश्रम और मेहनत से कैरियर, कामकाज, कारोबार, नौकरी और शिक्षा के क्षेत्र में अच्छी सफलता हासिल करें। क्या करें? पारिवारिक जीवन की अनुकूलता को बनाए रखने के लिए समझौतावादी नीति अपनाएं। क्या ना करें, जल्दबाजी में कोई निर्णय ना ले। शुभ अंक छह, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक ब्रह्म मुहूर्त में हनुमान जी के श्री चरणों में शुद्ध चमेली की तेल का चौमुखा दीपक प्रज्वलित करें तो आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं वृषभ राशि। अष्टम भाव में चंद्रदेव, अष्टम भाव में चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। ग्रह गोचर की प्रतिकूलता से कार्य क्षेत्र में व्यवधान, परिवार में कलह और नौकरी में उठापटक का संकेत नजर आ रहा है। आज के दिन बहुत जरूरी है संयम और धैर्य से काम करें, नीति नियम आचार संहिता का पालन करें। जहां भी काम करें वहां ईमानदारी से काम करें, अन्यथा कुछ परेशानी है। भूमि और वाहन में किया गया निवेश नुकसान देगा, मानसिक और शारीरिक तनाव बढ़ाएगा। स्थान परिवर्तन न करे तो बेहतर होगा। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से भी आपको थोड़ा सा सावधान रहना होगा। चिकित्सा में लापरवाही नहीं करें और वाद विवाद से हानि है, इससे बचना जरूरी है। कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में लापरवाही युवा और विद्यार्थियों को नुकसान देगी, इसलिए सावधानी से काम करें। क्या करें? अपने पारिवारिक सदस्यों से मधुर व्यवहार रखें। क्या ना करें? नवीन कार्य में पूंजी निवेश ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं वृषभ राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान और श्रद्धापूर्वक भगवान शिव की गायत्री ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मिथुन राशि। सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। समय उत्तम है। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में किया गया परिश्रम, किया गया पूंजी निवेश आज लाभ और सफलता के अच्छे अवसर देगा। अनावश्यक परेशान से मुक्ति मिलेगी। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। रुके हुए कार्य बनेंगे, सास और उत्साह बना रहेगा।
शत्रु पक्ष से चाहकर भी नुकसान नहीं कर स्वजनों का सहयोग मिलेगा। कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम का युवाओं को बेहतर लाभ का संकेत दे रहा है। सफलता जरूर मिलेगी, धन की वृद्धि होगी, आत्मबल बढ़ेगा, परिवार का सुख और सहयोग मिलेगा, मनोकामना पूरी होगी, नौकरी और कैरियर में सफलता हासिल होगी। क्या करें? पारिवारिक एकता को बनाकर रखें। क्या ना करें? दूसरों की अहित के लिए कोई कार्य ना करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। मिथुन राशि वालों, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचे दुर्गा नवराण मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन है। और बात करते हैं कर्क राशि, लेकिन उससे पहले आज का उपाय। बहुत से मित्रों का सवाल होता है साथियों कि मेहनत, संघर्ष, परिश्रम के बावजूद भी हमें कार्यों में सफलता नहीं मिलती है, बिना वजह अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ता है, लोग परेशान करते हैं, मुझे मेरी मेहनत और परिश्रम का हक मुझे नहीं मिल रहा है, क्या करें? रविवार के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान उपरांत तांबे के लोटे में जल ले लीजिए, सात चुटकी रोली, सात गुलाब के पत्ते, सात छोटी डली गुड़ की और सात लाल मिर्च के दाने डालकर ओम उज्ज्वलाय नमः इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करिए और उगते हुए सूर्य को जल अर्पित कर दीजिए। मित्रों, लगातार चालीस रविवार करके देखिएगा, सफलता मिलेगी और परेशान से मुक्ति मिल जाएगी। नमन बात करते हैं कर्क राशि। छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्र में संचरण करें। नक्षत्र गणना उत्तम लाभ, सफलता और खुशी का संकेत दे रही। अनावश्यक विघ्न परेशान से छुटकारा मिलेगा। नौकरी में उत्तम अवसर मिलेंगे, जॉब संबंधी मसले होंगे, हल होंगे और जॉब को लेकर आज उत्तम लाभ का संकेत नजर आ रहा है। कानूनी मसले हल होंगे, कर्जों से छुटकारा मिलेगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी से मुक्ति का संकेत नजर आ रहा है। जिस तरह के ग्रह योगायोग है, आज का दिन आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, उच्च शिक्षा में अध्ययनरत है, तो एजुकेशन और कैरियर के हिसाब से नक्षत्र गणना पूर्णता आपके पक्ष में लाभ का संकेत दे रही है। शुभ समाचार की प्राप्ति होगी, मनोनुकूल रोजगार के साधन प्राप्त होंगे, स्वजनों के सहयोग से कामकाज, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर प्राप्त होंगे। क्या करें? माता पिता की आज्ञा का पालन करें। क्या ना करें? स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग क्रीम। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। कर्क राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान और श्रद्धापूर्वक भगवान शिव का पूजन करें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र का जाप करते भगवान शिव के शिवलिंग पर दही से अभिषेक करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं सिंह राशि, पंचम भाव में चंद्रदेव, पंचम भाव में चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार में जो अनावश्यक विघ्न है, जो अनावश्यक परेशानियां हैं, उसमें कमी आएगी। लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, समस्याओं का निदान मिलेगा, यात्राओं का योग नजर आएगा और यात्रा में सफलता मिलेगी। लेकिन चाहे वो नौकरी हो, चाहे परिवार हो, चाहे समाज हो या व्यवसाय हो, विवाद को टालने की कोशिश करें। विवाद से आपको नुकसान होगा और उसका विवाद से आपकी अर्थव्यवस्था पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। विवाद नहीं हो, पारिवारिक तालमेल बनाकर रखें। आप युवा हैं, विद्यार्थी हैं, पढ़ाई में मेहनत करनी पड़ेगी, कैरियर में मेहनत करनी पड़ेगी, भाग दौड़ परिश्रम संघर्ष करना पड़ेगा, थाली में परोस कर कुछ नहीं मिलेगा। क्या करें? धन और समय का सदुपयोग करें। क्या ना करें? किसी भी लंबी योजना के लिए आज के दिन कोई समझौता ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। सिंह राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत इष्ट पूजन के बाद सर्वप्रथम किसी गरीब को भोजन कराएं तो आपके लिए बड़ा उत्तम बीतेगा पूरा दिन आपके लिए। नमन बात करते हैं कन्या राशि। चतुर्थ भाव में चंद्रदेव और चतुर्थ भाव में चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्र में संचरण करें। समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत दे रहे। कार्य व्यवसाय में बाधा हो सकती, नौकरी में उठापटक के लेन देन के मसले अटकेंगे, मानसिक वेदना से गुजरना पड़ेगा, मन व्यथित रहेगा, मन बेचैन रहेगा, घर परिवार का माहौल कलहपूर्ण रहेगा, आवास परिवर्तन की प्रबल संभावना नजर आ रही है और अधिकारी वर्ग से विवाद की प्रबल संभावना, और यह विवाद आपको तकलीफ दे सकता है, इसलिए सावधान रहें। धन संबंधी समस्या उत्पन्न होगी, स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। बहुत जरूरी अनैतिक कार्यों से बचे और अनैतिक संबंधों से बचना होगा, अन्यथा मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। आज आरोप और प्रत्यारोप की संभावना भी नजर आ रही है, लापरवाही मत करिएगा। क्या करें? स्वजनों के सहयोग से कार्य करें और परिवार आपके साथ खड़ा रहे, इसके लिए आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। क्या ना करें? व्यर्थ का क्रोध नहीं करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में तीस परसेंट लाभ का संकेत है कन्या राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक नौ वर्ष की कम आयु की कन्याओं को हरी वस्तुओं का दान देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन और बात करते हैं तुला राशि। तीसरे भाव में चंद्रदेव और तीसरे भाव में चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। समय इस बात का संकेत है कि शास्त्र और पराक्रम में वृद्धि होगी, मनोबल बहुत मजबूत होगा, आत्मबल बहुत मजबूत होगा, मनो आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, कामकाज कारोबार को लेकर आसपास की यात्राएं अच्छा लाभ देगी, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, भाई बंधु और मित्रों का सहयोग बना रहेगा, मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी, धन लाभ के उत्तम अवसर मिलेंगे, आधिकारिक वर्ग आपके पक्ष में होंगे, कार्यक्षेत्र की स्थिति उत्तम रहेगी और आपके अधिकारों में भी वृद्धि होगी। नौकरी संबंधी परीक्षा में मनोनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे, कठिन परिश्रम मेहनत का पूर्ण लाभ मिलेगा, व्यवसाय और नौकरी में सफलता के अच्छे योग है। क्या करें? नवीन कार्य के प्रस्ताव अपनों के साथ बैठकर स्वीकार करेंगे तो अच्छा रहेगा। क्या ना करें? गैर कानूनी कार्य ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत है तुला राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत श्रद्धा अनुसार गरीब जरूरतमंद किसी भी नौ वर्ष की कम आयु की कन्या को श्वेत वस्त्र के साथ साथ चावल का दान देना उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं वृश्चिक राशि। दूसरे भाव में चंद्रदेव और दूसरे भाव में चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। समय इस बात का संकेत देता है कि परिवार का साथ मिलेगा, पारिवारिक समन्वय अच्छा रहेगा, पारिवारिक सहयोग से रुके हुए काम बनेंगे, धन की प्राप्ति होगी और कार्य स्थिति में सुधार होगा। लेकिन इस सब कामों में परिश्रम की आवश्यकता है।
अपने साथियों को नाराज नहीं करें, इस बात का ध्यान रखें और थोड़ा सा संतुलन बनाकर चलेंगे तो अच्छा रहेगा। वैसे कला और कौशल के क्षेत्र में प्रोत्साहन मिलेगा, मान सम्मान बढ़ेगा, व्यावसायिक संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी और मार्केट में आपकी साख अच्छी रहेगी। वाणी की अनुकूलता से सहकर्मियों और साथियों का सहयोग मिलेगा, आत्मबल बढ़ेगा, परिवार का सुख और सहयोग मिलेगा और मनोकामना पूरी होगी। कैरियर और एजुकेशन में आज का दिन आपके लिए उत्तम अवसर का संकेत दे रहा है। क्या करें? समय का सदुपयोग करें। क्या ना करें? भौतिक सुख साधनों पर अधिक खर्च ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पास पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है। वृश्चिक राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान और श्रद्धापूर्वक श्रद्धापूर्वक हनुमान जी की श्री चरणों में सिंदूर अर्पित करना बड़ा शुभ रहेगा। आठ चुटकी, इक्कीस चुटकी, इक्यावन चुटकी, एक सौ आठ चुटकी, जो आपकी श्रद्धा। नमनन। और बात करते हैं धनु राशि। लगन भाव में चंद्रदेव और लगन भाव में चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्र में संचरण करें। समय शुभ और उत्तम है। बाधा और परेशान से राहत मिलेगी, रुके हुए काम बनेंगे, परिवार का साथ मिलेगा, पारिवारिक समन्वय बहुत अच्छा है, समाज में आपकी पैठ बनेगी, मान सम्मान यश कीर्ति में वृद्धि होगी, स्वास्थ्य बहुत उत्तम रहेगा, व्यावसायिक प्रयासों के सुखद परिणाम प्राप्त होंगे। यदि आप नौकरी में है तो अधिकारियों का सहयोग अच्छा मिलेगा, मान सम्मान बढ़ेगा, आर्थिक में सुधार होगा, देश विदेश अच्छे कारोबारी संबंध भी बनेंगे। वे विद्यार्थी जो अपने घर से बाहर दूर जाकर अध्ययन कर रहे हैं उनके लिए शुभ समाचारों का संकेत है। नक्षत्र गणना आज कैरियर और एजुकेशन को लेकर अच्छा समाचार का संकेत दे रही। मनोनुकूल रोजगार के साधन के साथ साथ आज परिवार का साथ अच्छा मिलेगा, शुभ कार्य संपन्न होंगे और पारिवारिक तालमेल की वजह से सारा दिन खुशियों से बीतेगा। क्या करें? नए लोगों से संपर्क बढ़ाइए, आपको लाभ बढ़ेगा। क्या ना करें? दूसरों के हित के लिए कोई कार्य न करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है। धनराशि वालों, एक पका हुआ पपीता छील कर गाय को खिला दीजिएगा, आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि की, लेकिन उससे पहले आज का उपाय। कुछ मित्रों ने कहा साहब कई वर्षों से राजनीति के क्षेत्र में है, लेकिन राजनीति के क्षेत्र में सफलता नहीं मिल रही, उतार चढ़ाव, परेशानी, कष्ट, मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं हमेशा, लेकिन उसके बावजूद भी ना तो सफलता, उल्टी बदनामी मिल जाती। ऐसा क्या करें कि राजनीति के क्षेत्र में हमें सफलता मिले? मित्रों और साथियों, चाहे आपकी कोई राशि कोई लगन हो, बृहस्पति देव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः। और गुरुवार के दिन श्रद्धानुसार शुद्ध देशी घी किसी भी कुष्ठ रोगी को दान में देना उत्तम रहेगा। ये उपाय लगातार चालीस गुरुवार करके देखेगा, सफलता मिल जाएगी। और बृहस्पति के बीज मंत्र का जाप तो आपको हर रोज सुबह शाम करना पड़ेगा, दो माला तीन माला, और घी का जो दान है वो गुरुवार को करना। अब करके देखिए, लाभ और सफलता जरूर मिलेगी। नमन बात करते हैं मकर राशि। द्वादश भाव में चंद्रदेव और द्वादश भाव में चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत दे रहा है। आज निजी रिश्तों को लेकर, वैवाहिक जीवन को लेकर अनावश्यक परेशानी, उठापटक और तनाव का संकेत नजर आ रहा है। रिश्ते दिल से होते हैं, दिमाग से नहीं भाई, ये बात का ध्यान रखिएगा। और रिश्तों में ज्यादा दिमाग नहीं लगाएं, भावनाओं की कदर करें, अपनों के साथ रहें और अपनों की आवश्यकता आवश्यकताओं पर ध्यान दें, अन्यथा परेशानी आ सकती। आपको अपने व्यवहार को संतुलित रखना ही होगा, अन्यथा कार्य में बाधा और परेशानी है। धन की कमी है, व्यर्थ की वार्ता से अपनों से मनमुटाव का संकेत नजर आ रहा है और स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है। वाणी असंयम नहीं रहे, वाणी में मधुरता रहना बहुत जरूरी, अन्यथा कार्य बिगड़ेगा। गुप्त संबंध हो या गुप्त बीमारी, दोनों ही आपको परेशानी देगी। चिकित्सा में लापरवाही नहीं करें और रिश्तों के प्रति पवित्रता और परिशुद्धता रखें। क्या करें? आय और व्यय को संतुलन बनाकर चले। क्या ना करें? किसी को धोखा देने का प्रयास ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग ग्रे, भाग्य आपके पक्ष में पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत है मकर राशि वालों। श्रद्धानुसार तिल चींटियों को डालना बड़ा उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं कुंभ राशि। ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव और ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे। समय शुभ और लाभदायक है, लाभ मिलेगा, चाहे वो रिश्तों का लाभ हो, चाहे कामकाज का लाभ हो, चाहे पद और प्रतिष्ठा का लाभ हो, लाभ मिलेगा। मनोइच्छाओं की पूर्ति होगी। सामाजिक सर्कल बहुत अच्छा रहेगा, आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा रहने, नेटवर्किंग अच्छी रहेगी, सामाजिक नेटवर्किंग बहुत मजबूत रहेगी, नए रिश्ते बनेंगे, व्यवसाय नौकरी में विस्तार का अवसर मिलेगा, चल अचल संपत्ति की प्राप्ति होगी, स्वजनों का सहयोग मिलेगा, आर्थिक संपन्नता से सुख के साधन बनेंगे और मन में प्रसन्नता अच्छी रहेगी। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा शुभ और लाभदायक है। उच्च शिक्षा में अध्ययनरत विद्यार्थियों को बेहतर अवसर मिलेंगे सफलता के, अपना क्षमता दिखाने का मौका मिलेगा और कैरियर और कामकाज और कारोबार में युवाओं को मनोवांछित लाभ की प्राप्ति होगी। क्या करें? अपनी कार्य क्षमता का प्रयोग करें। क्या ना करें? साहस और पराक्रम को कम ना होने दें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है कुंभ राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत श्रद्धानुसार साठ वर्ष के वयोवृद्ध गरीब व्यक्ति को सरसों का तेल का दान देना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मीन राशि। दसम भाव में चंद्रदेव, दसम भाव में चंद्रदेव केतुदेव के नक्षत्र में संचरण करें। गोचर इस बात का संकेत कि कार्य स्थल पर आपका वर्चस्व रहेगा, कार्य आपकी पकड़ में रहेगा। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय को लेकर उत्तम अवसर के साथ साथ मार्केट में आपका वर्चस्व बढ़ेगा, सफलता हासिल होगी। तकनीकी क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में, ज्योतिष के क्षेत्र में, हर क्षेत्र में, नौकरी के हर क्षेत्र में आपको आज उत्तम अवसर के साथ साथ लाभ भी मिलेगा। मांगलिक कार्य संपन्न होंगे, अपनों का सहयोग मिलेगा और यात्रा भी लाभदायक रहेगी। देश विदेश के नए, देश विदेश के नए अनुबंध प्राप्त होंगे जो भविष्य में लाभ प्रसिद्ध होंगे। अनुकूल फलों की प्राप्ति होगी, मनोकामना पूर्ण होगी। सरकारी और राजनीतिक क्षेत्र में रुतबा बढ़ेगा। नया कार्य आरंभ करने के लिए भी आज का दिन शुभ है। आप युवा हैं, कैरियर को लेकर, कामकाज को लेकर, व्यवसाय को लेकर अपनों का साथ मिलेगा और शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। क्या करें? कोई भी कार्य पारिवारिक रजामंदी से करें, क्या ना करें, अपनों से बैर भाव न रखें। शुभ अंक सात, शुभ रंग पीला, भाग्य आपके सत्तर परसेंट लाभ का संकेत मीन राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक एक पका हुआ पपीता गरीब जरूरतमंद किसी निर्धन महिला को दान में देंगे तो बहुत अच्छा। ध्यान रखिएगा, पका हुआ पपीता नहीं, पीला पपीता इसलिए तो पूरा पका होना चाहिए।
ये उपाय करके देखिएगा, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो नक्षत्र गणनाओं के आधार पर आंकलन में रहता। मित्रों साथियों, न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, शक, न उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो मानो आपकी मर्जी। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।